जय हिंद दोस्तों। चलिए दोस्तों बात करते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है, A can do one by fourth work in three days, यानी कि इस थ्री से अगर मैं इसको डिवाइड करूं तो मेरे पास ए का ना टोटल डेज आ जाएगा, ये इस पूरे काम करने में ट्वेल्व डेज लेगा। ऐसे ही हम बी का निकाल लेंगे, तो ये बी कितना करता है वन बाई सिक्स, कितने दिन में, फोर डेज में। तो इसे पूरा कराना है तो फोर से डिवाइड कर दीजिए, तो बी कितना लेगा ट्वेंटी फोर डेज, दोनों का एलसीएम निकालेंगे तो ट्वेंटी फोर आएगा मेरे पास में। ये कितना हो जाएगा मेरे पास में टू और ये मेरे पास वन, इनकी ये क्या है वर्क efficiency. अब इसने कहा है one eighty, one eighty rupees distribute करने हैं, किसको करने हैं, ए को करने हैं, तो यानी कि वन एट्टी इंटू में ए की वैल्यू कितनी है मेरे पास टू, और दोनों मिलकर कितना टोटल काम करते हैं थ्री, तो थ्री से डिवाइड करेंगे तो ये कितना आएगा साठ, यानी कि एक सौ बीस, यानी ए को जो अमाउंट मिलेगा वो मिलेगा टोटल कितना वन ट्वेंटी रुपीज़, यानी कि ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट होगा। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आएगा। जय हिंद।